Hello dosto, mai satish और आप देख रहे हो everythingbysk YouTube channel. आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा YouTube पे पढ़ाने के लिए किसी भी किताब का pdf file kaise banate hai और उसके ऊपर video kaise banate hai. Video को last तक देखना, वो सारी जानकारी मैं आपको दे दूंगा जो आपको ज़रूरत होगा video बनाने के लिए, किसी भी तरीके का क्लास करवाने के लिए। वैसे तो आपने बहुत सारा video देखा होगा, पर ये video सबसे हटके है। Video अच्छी लग जाए तो video को लाइक ज़रूर से करना।
तो सबसे पहले बात कर लेते हैं pdf file kaise banate hai किसी भी book का या फिर किसी भी पेपर का या फिर किसी भी कॉपी का, क्योंकि pdf file से ही आप तो पढ़ाओगे, है ना, किसी भी book से ही पढ़ाओगे तो book का pdf file बनाना आपको बहुत ज़रूरी होगा समझाने के लिए, है ना। तो pdf file बनाने के लिए बहुत सारे तरीके हैं। आपको सिंपल गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और वहाँ पे लिखना है pdf cam scanner. इसका लोगो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। ये एक एप्लीकेशन है pdf file बनाने के लिए, किसी भी किताब को या फिर किसी भी तरीके का कॉपी को, पेपर को pdf file बना देता है। ये वाला कुछ इस तरीके से आपको दिखाई देगा। इसका नाम आप देख लो एक बार। वैसे इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा डाउनलोड करने के लिए, वहां से जा कर के डायरेक्टली आप डाउनलोड कर सकते हो। इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद में अपना book को आप ओपन कर लेना, जिस book के पेज को आप pdf file बना करके और समझाना चाहते हो, यानी पढ़ाना चाहते हो। मान लो ये हमारा book है और मैं यहाँ पे ओपन करके रख रखा हूँ। अब इसको जैसे ओपन करोगे इस एप्लीकेशन को तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अब आपको क्या करना है, इस जगह पे आपको कैमरा का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे आपको टच करना है और जिस भी पेज का आप pdf file बनाना चाहते हो ना, उसको बढ़िया से फ़ोटो खींचना है एडजस्ट करके, है ना, एक्स्ट्रा पार्ट ना दिखे, है ना। तो ये देखो मैं यहाँ से इस तरीके से एक बार क्लिक कर दिया। अब जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो ये फ़ोटो हमारा आ गया है। अब ये देखो जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसको यहाँ से इस तरीके से, इस तरीके से इसको रिमूव कर सकते हो आप, है ना। तो इस तरीके से आप एक्स्ट्रा पार्ट को रिमूव कर सकते हो। अब इसमें नेक्स्ट कर देना आपको। नेक्स्ट करने के बाद में यहाँ पे दो चार ऑप्शन आपको मिलेगा। ये कुछ इस तरीके का अगर पेज रखना चाहते हो तो इस तरीके का भी रख सकते हो, या फिर आप चाहते हो इस तरीके के रखने के लिए तो ये भी रख सकते हो। तो आपको जो मन में आए, जो अच्छा लगे वो आप रख सकते हो। वैसे ये, ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, ये कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। तो मान लो मुझे ये वाला रखना है तो इसको मैं सेव कर दूंगा, ठीक है। अब देखो ये एक पेज हमारा तैयार हो गया pdf file का। और इसी तरीके से फिर से मैं जाऊंगा। अगर आपको एक साथ में ही बहुत सारे पेज चाहिए तो इस वाले सेटिंग पे टच कर दो एक बार, और जितना टच करोगे उतना यहाँ पे दिख जाएगा आपको, पर उसमें एडिट, एडिट नहीं कर पाओगे। अब देखो दूसरा पेज को भी मैं चाहूँगा तो इस तरीके से यहाँ पे मैं दूसरा पेज निकाल ले रहा हूँ, ठीक है। दूसरा पेज को इस तरीके से मैं लगा दूंगा और यहाँ से फिर से स्कैन कर दूंगा, है ना। अब यहाँ पे मैं जैसे ही दूसरा पेज लूँगा तो हमारा दूसरा पेज भी आ गया। अब एक्स्ट्रा पार्ट को मैं यहाँ से डिलीट कर दूंगा इस तरीके से, है ना। अब देखो गौर से समझना, ये pdf file हमारा बन के तैयार हो चुका है। इसमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं करना है। नेक्स्ट के बटन पर टच करना है, इसका जो भी इसका फोकस है उसको चेंज करके, और ये देखो दो पेज हमारा आ गया, पहला ये वाला दूसरा ये वाला। अब यहाँ पे इस जगह पे pdf जहाँ पे लिखा है ना वहाँ पे आपको टच कर देना है। यहाँ पे टच करोगे तो आपका जो pdf file है वो बन के तैयार हो जाएगा। पहला पेज ये है, दूसरा पेज ये है। इस तरीके से बहुत सारे पेज अगर आप रखना चाहते हो तो रख सकते हो। और इसको नॉर्मल सेव करने के लिए यहाँ पे आपको टच करना है और यहाँ पे टच करने के बाद में यहाँ पे बोलेगा फाइल का नाम देने के लिए, तो फाइल का नाम आप अपने हिसाब से देना ताकि आपको वीडियो बनाते वक्त आपको समय ना लगे, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पर लिख दूँगा satish, ठीक है, satish ई बुक। अब देखो satish ई बुक लिखने के बाद में ना मैं इसको कहाँ पे ढूंढूंगा ये मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। अब ये चीज़ तो हो गया हमारा यहाँ कंप्लीट। अब क्या करना है आपको, अपने फाइल में जाना है ना। यहाँ पे satish, satish ई बुक मैंने लिखा था ना, तो ये वैसे अगर आप इसको ढूंढना चाहोगे तो डाउनलोड सेक्शन में मिल जाएगा आपको। डाउनलोड सेक्शन को आपको ओपन करना है और ओपन करने के बाद में आपको एक ऑप्शन मिलेगा कैम स्कैनर, जो आपके एप्लीकेशन का नाम है, उस पर आपको टच करना है। ये आप देख सकते हो satish ई बुक आपको मिल जाएगा, है ना। अब ये तो हो गया नॉर्मल हमारा ये pdf file जो हमने सेव किया है। अब आपको इसको, इसके ऊपर video kaise बनाना है ये देखो, गौर से समझना बात kaise बनाना है। अगर फ़ोन को आप हॉरिजॉन्टल रखना चाहते हो तो रख सकते हो या फिर लैंडस्केप भी रख सकते हो। अब इसके लिए video बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत होगा जिसका नाम है डी यू रिकॉर्डर, जो स्क्रीन को रिकॉर्ड करेगा और उसमें आपको एडिट करने का ऑप्शन सब देगा, है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मैं उसको एक बार इनेबल कर लेता हूँ। एक्स रिकॉर्डर का भी डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, या फिर गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो। ये कुछ इस तरीके से ओपन होगा, इसको ओपन करना है, सारे परमिशन को अलाउड कर देना है। अब यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे एक ब्रश का ऑप्शन मिलेगा आपको, है ना। इसको एक बार टिक कर देना है और छोड़ देना है, है ना। ब्रश का ऑप्शन को टिक करने के बाद आप देखोगे यहाँ पे जैसे ब्रश पे टच करोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएगा इस जगह पे, है ना। अब आपको क्या करना है वो चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। आप अपने pdf file section में जाओ, है ना। अब अपने pdf file को ओपन करो और ओपन करने के बाद में किसी भी pdf file viewer से देख सकते हो। यहाँ पे ड्राइव है pdf viewer का, मैं इसको ओपन करूँगा और ओपन करने के बाद में अगर आप इसको लैंडस्केप मोड में रखना चाहते हो तो इस तरीके से आप लैंडस्केप भी कर सकते हो। ये देखो मैंने लैंडस्केप मोड कर दिया इसको। अब इसमें अगर मैं पढ़ाना चाहूँगा किसी को, किसी भी तरीके का एरो इसमें दिखाना चाहूँगा तो कैसे दिखाऊँगा, यहाँ पे देखो ये वाला मैंने आपको बताया था ना, ये सारे टूल आपको मिल जाएगा। और अब इसमें आपको किसी भी क्वेश्चन पे अगर मार्किंग लगाना है इस तरीके से तो आप यहाँ से इस तरीके से लगा सकते हो, है ना। ये देखो ये सारी चीज़ रिकॉर्ड हो रहा होगा। अगर आप इसको बैक करना चाहते हो तो यहाँ से इसको बैक कर सकते हो, हटा सकते हो। तीर चिन्ह का ऑप्शन अगर दिखाना चाहते हो इस तरीके से तो तीर चिन्ह पे यहाँ पे इस जगह पे टच करोगे आप, इस जगह पे तीर चिन्ह शो हो जाएगा इस जगह पे, है ना। और यहाँ से अंडो हो जाएगा। अगर आप इसमें किसी भी तरीके का ब्रश का इस्तेमाल कर रहे हो, इस तरीके से लिखना चाहते हो गोल अपने हाथों से, तो इस जगह पे ब्रश पे टच करोगे और जिसको जो भी समझाना चाहते हो समझा सकते हो। अगर इसको मैं अंडो करना चाहूँगा तो इस तरीके से अंडो हो जाएगा। इसको कट कर दो, कट हो जाएगा। अगर नेक्स्ट पेज अगर आपको लाना है तो इस तरीके से इसको स्क्रॉल डाउन करना है और फिर से ब्रश के ऑप्शन को टच कर देना है। इसको इनेबल करने के बाद में जिस जगह पे जिस भी चीज़ की ज़रूरत है आपको उसको आप यूज़ कर सकते हो। देखो यहाँ पे मैं इस तरीके से ये वाला लगाऊंगा, अगर मुझे इसके ऊपर तीर चिन्ह का ऑप्शन चाहिए तो इस तीर चिन्ह पे मैं टच करूंगा और यहाँ से इसको स्क्रॉल डाउन करके यहाँ से इस तरीके से क्वेश्चन मार्क कर दूंगा, है ना। तो ये सारे ऑप्शन हैं और ये चीज़ें आपको शायद पता नहीं होगा कैसे इसको यूज़ करते हैं, पर इस video को देखने के बाद में आप शायद सीख गए होंगे। अगर कुछ सीख गए हो तो video को लाइक ज़रूर से करना है ना। अब ये इसमें कुछ भी नहीं करना, आपको नॉर्मल video बना लेना है और जो भी वॉइस रिकॉर्ड कर लेना है, उसके बाद में सेव करके video अपलोड कर देना है। video अच्छी लगी हो तो video को लाइक करना, ऐसे video देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से प्रेस करना।